हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 18 सितंबर सन 2020, दिन शुक्रवार, आश्विन माह, शुक्ल पक्ष, संवत 2077, तिथि प्रतिपदा, नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी, राहु काल साढ़े दस से बारह, दिशाशूल पश्चिम दिशा। आज से पुरुषोत्तम मास की शुरुआत हो गई है। पुरुषोत्तम मास में हम ऐसा क्या विशेष करें? जिस माह में सूर्य की संक्रांति नहीं होती, जिस महीने में भी, उसे adhikmas, mal mas, पुरुषोत्तम मास कहा जाता है। और mal mas करीब करीब ये adhikmas जो होता है बत्तीस मास सोलह दिन और चार घड़ी के बाद पुनः आता है। लेकिन ऐसे और भी कुछ संयोग हैं जो काफ़ी अरसों बाद हुए हैं। जैसे आज की तिथि और पंचांग के हिसाब से आज से नवरात्र प्रारंभ होने थे होने थे ना। अब नवरात्रि चले गए हैं सत्रह अक्टूबर से, क्योंकि ये mal mas की शुरुआत आज से हो चुकी है और सत्रह अक्टूबर को प्रथम नवरात्र रहेगा शुक्ल प्रतिपदा का। इसी के साथ आपको एक चीज़ और हम बताएं, आज से जो ये महा प्रारंभ हुआ है, भगवान हरि की सेवा करने का ये बहुत ही सुंदर अवसर है। भगवान हरि की शरण में जाने का ये बहुत सुंदर अवसर है। इस पूरे एक महीने मैं आपको एक कार्य बता रहा हूँ। संध्या के समय भगवान विष्णु का स्मरण करते हुए एक देसी घी का दीप या मीठे तेल का दीप भगवान विष्णु के निमित्त लगाएं। आसपास किसी मंदिर में विष्णु प्रतिमा हो तो वहां जाकर के लगाएं, अनुपम लाभ की प्राप्ति होगी। और एक बात और बताएं, इस महीने जितनी हम भगवान की भक्ति, भगवान की पूजा जितनी हम करेंगे, उतना ही हमारे लिए जीवन में शुभता आएगी।
और इसी के साथ साथ एक बात और बताएं, इस महीने की जो भक्ति है वो आप सकाम भाव से करें, निष्काम भाव से करें। किसी विशेष कंडीशन को लगा करके इस महीने की भक्ति ना की जाए। जैसे हम विशेष प्रकार के अनुष्ठान करते हैं, हम लक्ष्मी अनुष्ठान करते हैं, गणेश जी का अनुष्ठान करते हैं, मृत्युंजय अनुष्ठान करते हैं, तो हम उसमें कोई बात जोड़ते हैं कि भाई भगवान गणपति आपके निमित्त हम ये अनुष्ठान कर रहे हैं, आपकी कृपा से हमारा ये कार्य संपन्न हो जाए। तो ये सकाम भाव हुआ, निष्काम भाव नहीं हुआ। तो इस महीने जो भी आप कोई अनुष्ठान करें, व्रत करें, एकादशी भी आएगी, निष्काम भाव से करें, कोई उसमें कंडीशन ना लगाए। फिर देखें, और भगवान विष्णु के निमित्त पूरे माह एक दीप अवश्य जलाएं, चाहे मीठे तेल का हो। मीठा तेल किसको कहते हैं? तिल का तेल, चाहे तिल के तेल का हो। और देखो हम लोग तो खुद ऐसा करते हैं, हमारे कई स्थानों पर अखंड जोत जलती है तो हम लोग प्योर तिल का तेल निकलवा लेते हैं और उसकी जोत बहुत अच्छी रहती है, क्योंकि देसी घी आजकल प्योर नहीं मिलता, लेकिन तिल तो मिल जाते हैं ना। तिल का तेल निकलवा लीजिए आप, एक कनस्तर निकलवा लीजिए, यानी कि 10-15 लीटर आप तिल का तेल रखिएगा तो आपके लंबे समय तक चल जाएगा। नहीं तो अपनी पॉकेट के हिसाब से 2 लीटर, 4 लीटर, 5 लीटर ले आइए। आप देखा नहीं देसी घी पे कितनी हाई है, डॉक्टर साहब भी मना करते हैं आपका हार्ट में प्रॉब्लम हो जाएगी, देसी घी मत खाइए, ये सब कुछ छुड़वा देते हैं। लेकिन गलती डॉक्टर साहब की भी नहीं है, जबकि भारत में तो दूध घी मक्खन का बाहुल्य रहा है। आज कंडीशन थोड़ी सी चरमराई हुई है। अब देसी घी कदापि नुकसान नहीं करता, मेरे सभी दर्शकों को ध्यान रखना, देसी घी अमृत के समान है। देसी घी कभी नुकसान नहीं करता, चाहे आपको कोई कितना भी कहे आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, ये हो जाएगा, कुछ भी नहीं होने वाला। लेकिन लेकिन अब मैं लेकिन लेकिन कर रहा हूँ, कहीं मेरी बात समझिए, कौन सा देसी घी जो शुद्ध है, ये नहीं है जो पैकेटों का आप बाजार से ले आते हैं। अब ये तो नुकसान करेगा ही करेगा, उसमें तो भगवान जाने क्या है। अब ये देखो कि दूध बहुत कम है और आप ऑर्डर दे दीजिएगा कि हमें 50 ट्रक माल चाहिए देसी घी का, सुबह आ जाएगा। कहाँ से बनता है, कैसे बनता है, भगवान जाने। तो जो देसी घी प्योर नहीं है उसके लिए डॉक्टर साहब मना करते हैं, और जो प्योर देसी घी नहीं है वो नुकसान करता है। गाय का प्योर देसी घी तो अब नसीब नहीं होता, नसीब वालों को शुद्ध घी और शुद्ध दूध मिलता है, ये बता रहे हैं हम आपसे। अब हम सब लोग शहरों में रहते हैं, सब पैकेट का आइटम खा रहे हैं, सब थैलिया में पैकेट में सब बंद है, दूध है, घी है, सब कुछ है। तो वो तो फिर भाई अब क्या कहें उसके बारे में। खैर, भगवान विष्णु को मीठे तेल का दीप या देसी घी के दीप जलाएं, लेकिन मीठा तेल हम इसलिए कहते हैं कि देसी घी अब शुद्ध मिलता नहीं है जल्दी से। जिन्हें मिलता है अच्छी बात है, आप प्रयोग कर सकते हैं खाने में भी और देवताओं को अर्पण करने में भी। भगवान विष्णु की जिसने साधना कर ली उसे राम जी का आशीर्वाद मिल जाता है, क्योंकि उन्हीं के अवतार हैं। भगवान योगीराज कृष्ण का आशीर्वाद मिल जाता है। तो भगवान श्री हरि का संकीर्तन करने का ये पूरा महीना है। ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम से गुरुवे नमः मंत्र बीजात्मक पढ़ सकते हैं। ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः पढ़ सकते हैं। गजेंद्र मोक्ष पढ़ सकते हैं। vishnu sahastra नामावली पढ़ सकते हैं। विष्णु astottar namawali पढ़ सकते हैं। हर बृहस्पतिवार भगवान विष्णु को पीले फूल, पीला जनेऊ, पीले लड्डू, एक दीपक अर्पण करिए और आप कुछ मत मांगिए, भगवान बिना मांगे सब कुछ दे देते हैं। वो समझते हैं, हृदय के भाव समझने वाले भगवान होते हैं, समझे आप। तो कुछ मांगने की आवश्यकता नहीं है, श्री हरि की इच्छा से सब कुछ पूर्ण हो जाएगा। यह महीना श्रीमद् भागवत गीता जो पढ़ता है बहुत अच्छा महात्म्य में प्राप्त होता है। इस महीने में श्रीमद् भागवत गीता जो किसी को पढ़ करके सुनाता है उसे भी बहुत अच्छे फल की प्राप्ति होती है, सुनने वालों को भी और सुनाने वालों को भी। महीने के एंड में हमें क्या विशेष करना होगा वो मैं आपको बता ही दूंगा, और इसका एक विशेषांक मुझे अभी थोड़ा सा समय सा नहीं लग पा रहा है। पूरा पुरुषोत्तम मास का एक विशेषांक मैं अलग से बना करके आपको जल्दी ही, जैसे दो चार पाँच दिन में समय लगता है, मैं आपको ज़रूर उपलब्ध कराता हूँ। बस कहने का भाव यही है, प्रयास करें, सूर्य उदय से पहले उठें, अपनी पूजा पाठ करें, श्री हरि का स्मरण करें, गायत्री मंत्र का जप करें, अपने मंत्रों को, अपनी साधनाओं को इस महीने निखार डालें। ये महीना ओवर प्रैक्टिस का है, ये महीना डेंट पेंट का है। जितनी भी भक्ति में कमी आ रही है ना, इस महीने में वो पूरी कर लीजिए आप। बस मेरा कहने का आपसे यही अर्थ है, ये मामूली महीना नहीं है, ये मामूली समय नहीं है, ये भगवान पुरुषोत्तम से जुड़ा हुआ माह। अब mal mas भी इसका नाम है, लेकिन पुरुषोत्तम मास जो पड़ा वो भगवान हरि ने जब ये रोता पीटता महीना प्रभु के पास, कृष्ण जी के पास पहुंचा कि मेरा तो, मैं विशेषांक में ये सारी बातें आपको बताने वाला हूँ कि मेरा तो अस्तित्व ही समाप्त हो गया, मेरा तो नाम ही मलमास हो गया।
मेरा कोई सिरमौर नहीं, मेरा कोई नाम नहीं। जब फिर कृष्ण जी विष्णु जी के पास इसको ले गए मलमास को, तब भगवान हरि ने कहा कि तुम चिंता मत करो, हम तुम्हें अपना नाम देते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण ने इन्हें अपना नाम दिया, भगवान श्री विष्णु ने इन्हें अपना नाम दिया, पुरुषोत्तम नाम दिया। और ये भी कहा कि इस माह में जो भी कोई हरि की सेवा करेगा, किसी भी प्रकार का भजन यजन करेगा, कोई दान पुण्य करेगा, किसी भी मंत्र की साधना करेगा, तो उसे बहुफल की प्राप्ति होगी। तो ऐसे भाग जगह मलमास के कि जहाँ जिसे भगवान हरि, भगवान पुरुषोत्तम अपना नाम दे रहे हो, तो ये अनुभव वाला महीना है, ये कुछ करने वाला महीना है, ये साधनाओं को प्रगाढ़ और चैतन्य बनाने वाला महीना है। समझ गए? अब आइए, जब भगवान हरि की बात की है तो आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं योगीराज भगवान श्री कृष्ण से।
ॐ करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं सुवाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवान श्री हरि का, कृष्ण का आशीर्वाद हम सबको मिल रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो दर्शकों, एक आवश्यक सूचना, बहुत लोग हमसे दिल्ली आकर के मिलने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अभी हम जितनी भी हमारी व्यक्तिगत मीटिंग्स हैं दिल्ली में वो अभी सभी रद्द हैं, यानी कि अभी हम किसी से नहीं मिल पा रहे हैं और करीब करीब एक माह और लग जाएगा। और दूसरी बात, एक चीज़ और आपसे बता देते हैं, इस समय टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट, जिसे हम कॉल अपॉइंटमेंट भी कहते हैं, आप चाहें देश में रहते हैं, कहीं विदेश में रहते हैं, कहीं पर भी यदि आप किसी प्रकार का कोई ज्योतिषीय परामर्श की इच्छा रखते हैं तो उसके लिए आप हमारे संस्थान में दिए गए नंबर्स पर टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट अपनी बुक करा सकते हैं। इन्हीं शब्दों में हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
आपने कहा कि शरीर में कोई परेशानी हो दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहू व्यापा। इसके बाद मैंने उसका जप शुरू किया और धीरे धीरे मेरे को अच्छा लगने लगा और मैंने कहा कि अब पंडित जी से कैसे जुड़ूं, क्या जुड़ूं, तो मैंने कहा कैसे करूं। मैं बोली ईश्वर अगर सही है, माँ भगवती की मेरे पर कृपा है तो ज़रूर मेरा कोई ना कोई रास्ता निकलेगा। तो ये सारी चीज़ें मेरे को ईश्वर की कृपा से आपका साथ मिला और मेरे अंदर की श्रद्धा थी जो मैं आपसे जुड़ी सनातन धर्म के प्रति, और हमने जहाँ जन्म लिया है उस धरती के ऋण को हमको अदा करना है, इसलिए आपके चरणों में मैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।